हेलो एब्रीबन समस्तोंग स्वागवात आज रहे वीडियो कू आजी आमें कन्वर्जन आफ यूनिट्स विश्वारे पढ़िवा प्लस्टु फास्टियर फिजिक्स रो फॉस्ट चाप्टर फिजिकल वॉल्ड ने मेजर्मेंट्ट आमें पढ़ुछे प्रिवियस क्लासेश पुड़ा कोचे देखीनो ताहले प्लेइलिस्ट लिंक तमको डेस्क्रिप्ट्चन रे मिटे जीव जायकिन इस स्वावर देखीनियो आउ जो तमको फूल फ्लेस कोर्स तमको करिवार अच्छे डेली लाइट क्लास करिवार अच्छे विकली टेस्ट द अब प्रिवियसली आमें पडिति ले अबाउट यूनिट्स राइट आमें पडिति ले यूनिट काण ताहपर आमें बिविनों सिस्टम अब यूनिट्स विसरे पडिति ले सिस्टम, FBS सिस्टम, MKS सिस्टम, SI सिस्टम आँ SI सिस्टम आमें क्यमिते आमरो fundamental quantities को धहरी की derived quantities रो रो डिफरेंट यूनिट्स को आमें बाहर करी परिवार से भी सवरे मधें आमें अलचना करते ले डिटेल रे ठीक हो छिए सिस्टम आजी आमें पडिवा वुटे वेरी वेरी इंपोटेंट टोपिक, Conversion of Unit ए Conversion of Unit आवो तमारो NEET एक्जाम पाहिं, J एक्जाम पाहिं भी वेरी वेरी इंपोटेंट आवो तमाहन करो जो बॉर्ड एक्जाम पाहिं भी इंपोटेंट आवो एई जो Conversion of Unit एड़ा तमाहन करो आगाया मीच आप्टर्स गुड़ा करीव अध्यो यूज़ रे आशिवो तमाहन करीकी वेरी वेरी इंपोटेंट टोपिक आपको लास्ट चैन सबाब रे देखिवो देखो Conversion of Unit रो अर्थो कहनो आमरो Unit टा गोट्य सिस्टम रो आउट सिस्टम रे लेखिवाटा राइट जो मोस्टली कौन बैबार हुए आमरो FPS सिस्टम बेशिरे भी हुज़ वे नाई आमको SI सिस्टम रो CGS सिस्टम को Conversion करीवागो पढ़े ठीक हचे तो को सिस्टम रो ना SI सिस्टम रो SI सिस्टम रो CGS सिस्टम को Convert करीवागो पढ़े ठीक हचे SI सिस्टम रो CGS सिस्टम को अब बुझी होग चेश्टा करो जेते वड़े आमें Unit Conversion कोरुचो आमें measurement पर था पढ़े तीले गोटे measurement रे कौन थाए NX देटा थाए Numerical value of Unit जेते में Conversion कोरुचो जेते वड़े एक फर्मुला को मने रख़वा N1X1 is equal to N2X2 माने कौन बुझी जिवा टेंसर नियोंने सब बुझे देवे N1X1 is equal to N2X2 माने कौनो N1X1 गोटे system रो unit is equal to N2X2 आउट system रो unit ये जो X1 आउ X2 ये दीड़ system रो थीवे उदारण सब को मुझी जिवा 1 meter is equal to 100 centimeter we know about it right 1 meter equals 100 centimeter ये इट चाते तमी दिहान दबा 1 meter 1 meter ये 1 हुचि तमरो N1 meter हुचि X1 100 हुचि N2 तमान करो centimeter हुचि X2 N1X1 equal to N2X2 आउट नाउ चिम्दी सेम तमी जीवटे भी पावा 1 kg is equal to 1000 gram ठीक हुचि 1 हुचि तमरो N1 kg हुचि X1 1000 N2 gram हाला X2 तो इत दीड़ जाको समान के तुबले हुच हुच हुचि N1X1 माने first measurement should be equal to N2X2 second measurement but here X1 and X2 are different they are in different system right तो एक फर्मुला को मने रखा आको यूज करी कि आमे आगो को discussion करी बाया आओ गोटे इजी कोस्चिम रो आराम करी बाया तमान को मैं बुझे देऊ चिम्दी unit को कनवर्ट करी बाया is equal to dash centimeter this is the first question okay we have to convert meters into CGS system meter को CGS system रो करी बाया थे बाया SI system को CGS system रो करी बाया थे बाया मेतिक हाली कोईला 1000 meter को कोईला convert into CGS system we have to know that in CGS system meter can meter will be centimeter meter to centimeter is your CGS system right तब बाया करो simple जिन्स 1000 meter आमगो बाया करी बाया थे 1000 meter 1000 meter is equal to dash centimeter okay now here is the trick 1000 is your N1 meter is X1 N1 X1 is equal to N2 X2 X2 is centimeter X2 X1 X2 unit की नहीं N1 N2 numerical value तो गोटे numerical value देची N1 देची तार unit देची N2 देची N2 देची N2 देची N2 जोड़ा आची तो you have to find out this N2 right तो कौण करी बाया देखा simple 1000 meter is equal to N2 centimeter you have to find out N2 okay now दी आड़ा जोड़ा तमको काटी बाया राची दी आड़ा unit को समान करी बाया राची तो बड़ा unit को छटा करी बाया मीटर को centimeter करी बाया N2 into centimeter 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 cancels you will get 1000 multiplied by 100 that is 1 lakh 10 to the power 5 is equal to N2 so N2 रो बेल्यू कोना 1 lakh और 10 to the power 5 centimeter convert क्या में त्याला idea आईड़ा आशी थी थी वो tension नियोने मुतमान को आवरी भी बुजो हुझे आवरी कीची question आमें परिवा जयत्ते कोले जयत्ते अभियास कोरी वो शयत्ते clear हो वहला योदि कोईला convert convert 200 meter per second into CGS system CGS system रे आमको convert कोरी वारे चे काहा को करी वारे चे 200 meter per second का कोरी वारे चे 200 meter per second आचा 200 meter per second let's understand about it here 200 meter per second आचा 200 meter per one second now you have to convert it into CGS in CGS N1 X1 is equal to N2 N1 X1 is equal to N2 X2 right formula N1 is 200 X1 is meter per second N2 is what we have to calculate and X2 here X2 will be centimeter per second and because what are के मिते? meter per second centimeter per second के मिते? CGS system रे कोर चेबरा CGS रे 2nd आचा 2nd आचा 2nd आचा 2nd आचा 2nd आचा 2nd meter आचा 2nd आचा 2nd आचा 2nd आचा 2nd 200 meter per second now let's convert you convert one meter into centimeter that will become 100 centimeter okay and second you don't have to do anything second को किछी कर आचा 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 2nd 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 0000 20,000 is equal to N2 so N2 is 20,000 that means that means your 200 meter per second is equal to 20000 centimeter per second clear है ये उच्छ तमान करो question next जिवा हावतीगा है इससे हाइज करे करें जिवा let's say you have to convert one newton into CGS system एपे एक असला twist one newton टा CGS system रा कॉना दाइन मने कॉना basics कुछी बाग पड़िव newton टा कार फर्मुला कार उनित force रा and force is equal to mass into acceleration तो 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 में कोई परिवा तो में कोई परिवा force is equal to mass रा force रा newton is equal to mass रा kg acceleration रा meter per second square ठीक आच्छी ता इले काण आप देखा one newton is equal to one kg meter per second square one newton is equal to one kg meter per second square बाने newton को ये newton टा special unit की नाइ special unit रे थीले कामा चड़ी बनी तम उन्हों को थरे convert करिवारे ची तारो basic unit रे convert करिवारे ची basic unit मेंनेस ये को को fundamental quantities रो आसी ची तांको unit को धरी की basic units काड़ी बनीट करिवारे ही तम्हें convert करिवारे CGS system रे अब देखा kg meter per second square आसे ला ताको जत्वड़े तम्हें CGS system रे convert करिवा तम्हें काण हावा let's see जदी तम्हें कहिवा जदी तम्हें कहिवा 1 newton is equal to 1 kg meter per second square तो 1 kg meter per second square को convert करिवारे ची तम्हें को को थरे kg रो n1 x1 इस उपके दी पारिवा तम्हें direct n1 x1 is equal to n2 x2 n1 x1 को रोण 1 kg meter per second square 1 newton कोईची ना तो 1 kg meter per second square एज़ इकोल डो n2 आमको बहार करिवार अची x2 तम्हें काण होब सबुरो CGS system कर दियो kg रो CGS होची gram meter रो centimeter second रो second तो gram centimeter per second square आमको करिवार अची तो एबे convert करो आराम से 1 multiplied by kg kg is 1000 gram meter को centimeter करो 100 centimeter per second square per second square is equal to n2 gram centimeter per second square then you have to multiply all those things 1 into 1000 into 100 that will become 1 0 0 0 0 0 1 रे पंस्टा 0 1 lakh gram centimeter per second square is equal to n2 gram centimeter per second square अबे कोटी जिवो? unit कोटी जिवो? रोई ला? रोई ला कोणो? 1 0 0 0 0 0 0 is equal to n2 or you can say 10 to the power 5 n2 रो बेल्यू केता यासला 10 to the power 5 n2 is 10 to the power 5 that means that means 1 newton okay 1 newton is equal to 10 to the power 5 10 to the power 5 कोणो? dine dine कोणो? जिमित्य हमें kg meter per second square को newton कोचो special unit 1 kg meter per second square को newton कोचो जिमित्य 1 gram centimeter per second square 1 kg meter per second square is 1 newton 1 gram centimeter per second square is 1 dine or you can say the special unit for force in SI unit is newton but in CGS unit is dine ठीक हमें? तो यमित्य convert करा जाया आउट एक्जाम्पल नबा सेम हमें newton रो 1 newton नहीं थीले मने करा जो 25 newton को convert करिवार ची CGS रे कौन करिवा? तो में बे जान दीचाना 1 newton टा 10 to the power 5 बली dine बली तो 25 टा करा जो 25 is equal to 25 newton is equal to 25 into 10 to the power 5 dine simple भुजी हो जो यमित्य करा जे getting my point getting my point similarly let's say Joule कु कन्बट करिवार Joule कु कन्बट करिवार 1 Joule is equal to dash system dash 1 Joule is equal to dash in CGS system you have to convert 1 Joule into CGS unit Joule कार unit NR0 झाले वर करा तो वर करा formula ज्या यहा बारिक is equal to force into displacement बादी नहने 1 Joule which is the special unit is equal to 1 Newton multiplied by multiplied by displacement which is 1 meter or you can say 1 joule is equal to 1 newton meter newton को भी आवरी जोदी भागो करिवा 1 kg meters per second square into meter that means kg meter square per second square आको जयत्वल convert करिवा 1 joule को convert करिवार चीजी आश रह n1 x1 is equal to n2 x2 where n1 is 1 joule or 1 kg meter square per second square n2 you have to calculate x2 convert कर रहर केजी रहर ग्राम centimeter meter or centimeter square time per second square okay now let's convert it 1 kg meter square per second square alright 1 kg convert कर 1000 gram multiplied by meter square that means 100 centimeter square okay PER SECOND कर जब कर याद करिए औस्कूड केजी रहर केजी कर लाद बेपका TAL8 को हणा लादेख को 1000 kg 1000 kg that means 10 to the power 3 gram sorry 1000 gram that means 10 to the power 3 gram multiplied by Sohero square con or 10,000 which is 10 to the power 4 centimeter square per second square is equal to n2 gram centimeter square per second square. Now, all the units will be cancelled. So, you will get 10 to the power 7 is equal to n2 or n2 is equal to 10 to the power 7. You can say 1 joule, 1 joule or 1 kg meter square per second square is equal to 10 to the power 7 centimeter, 10 to the power 7 gram centimeter square per second square. Grams, gram centimeter square per second square. All right. Or you can say in terms of special unit, 1 joule is equal to 10 to the power 7. This thing is called as arc. Okay. 1 joule is equal to 10 to the power 7 arc to the power 7. So, you can say 1 joule is equal to the power. So, you can say 1 joule is equal to the power to the power 8. You could say 1 joule is equal to the power 8 divided by time, when it is equal to the power 6. Your work is equal to the power 8 divided by time. The power is equal to the power 8 divided by time. डिवाइड वाइड वाइड वाण सेकेंड नाओ एवे जत्मल तम्हें जूल रो जानी सरी चो 10 तुदिपार 7 ताल तम्हें काहीं कि आउटरी पूरा लॉंबा स्टेप को जीवां तम्हें डायेक्ट पके दे परीवां वाण जूल आगों कन्वर्ट करी वारा चे सीजी असर तो 10 to the 1 jool is equal to 10 to the power 7 org तो 10 to the power 7 org डिवाइड वाएड वाइड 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 वाण सेकेंड तो cgs रे सेकेंड आगा तो 1 सेकेंड ही रहेवा ताल ए 1 watt is equal to kण अला 10 to the power 7 org पर सेकेंड अंसर तमुरो आसी गोला, CGS सिस्टम रे 10 टू जे पार 7 ही आसी गो, 4, भुजी पार्चो, ठीक कि नहीं, जूल रो जूटे लॉंग प्रोसेसरे कलो, जूल रो भी इमती शॉट प्रोसेसरे करी परिवतमें, जूल इज इकोल डू काणो, जूल इज इकोल डू, पोर्स इज इकोल डू, इज इकोल डू, पोर्स, मालिटी प्लाइट भी इस्टमेड बाय इस्टमेड, ठीक कि नहीं, तो वर्क रूच जूल, जूल इज इकोल डू, रोली काणो, नूटन इन्टो मेटर, नूटन को चंवर्ट करो, 10 तू पार 5 डाइन, मिटर को चंवर्ट करो, 100 cm ताहले 10 to the power 5 into 100 that is 10 to the power 7 diameter 9 cm ताहले ताहले तम्हें कोई पारिवाग नहीं 10 to the power 7 org बले डायरेक्ट भी आशिलायम दे तम्हें any unit convert कोई पारिवा देखो तम्हों कोई आला let's say let's say तम्हों आउ कोई पारिवाग पावर गला work गला energy तो work रो समाना हुआ जोल ताह परिवाग तम्हों जोदिन कोई नंबर पकेकरी दला बने करा जो पाहला 2.3 into 10 to the power 7 joule आको convert करी वाड़ाची CGS unit रे बा जोदि CGS रो SI कोई ला मने करा जो इंद कोई ची 2.3 into 10 to the power 7 org को convert करी वाड़ाची Joule रे अल्टागी नाए अरे 1 Joule is equal to 10 to the power 7 org ताहले 1 org 10 to the power 7 org ताहले 1 org is equal to 10 to the power minus 7 Joule की नाए तो 2.3 into 10 to the power 7 org will be 2.3 into 10 to the power 7 multiplied by 10 to the power minus 7 Joule तो यह कटी जोबाची रोईला करी नाए 2.3 2.3 Joule 2.3 Joule खतम बुची बर्चो जोटी चाम हो कहिला let's say convert 9.3 into 10 to the power 3 dine into newton dine को newton रे convert करी वाड़ाची dine को newton रे convert करी वाड़ाची तो 1 newton is equal to 10 to the power 5 dine okay that means 1 dine is equal to 10 to the power minus 5 newton तो जेती की dine देती वो तम गो सेती रे multiply कर दियो 10 to the power minus 5 you will get in newton तो 9.3 into 10 to the power 3 minus 5 is 10 to the power minus 2 येती की newton भावा similarly one let's say similarly कहिला convert convert 100 centimeter per second square into meter per second square SI unit convert करी वाड़ाची तो 100 centimeter per second square centimeter को meter को ले कराण होची 10 to the power minus 2 so multiply it with 10 to the power minus 2 second square तो second square समान हाची तो centimeter को meter करी वाराची that is 10 to the power minus 2 multiply करो 100 multiplied by 10 to the power minus 2 is nothing but 1 so you will get 1 meter per second square so you will get 1 meter per second square 100 centimeter per second square is 1 meter per second square clear हला एत्ती की जिन्दसा तम्हान कर unit conversion रे मने रखिवाको पड़िवा ता परे जेत्मड़ आमें unit को था को होच unit रोज sub-multiple और multiple भी मने रखिवा sub-multiple माने छोट्टो unit गोट्टी unit को छोट्टो करी वाराची 10 बाग करी वाराची 100 बाग करी वाराची 1000 बाग करी वाराची तो तमगो sub-multiple यूज करी वाराची जदी बड़ो unit करी वाराची तायले multiples यूज करी वाराची पर एक्जामपल जदी आमों कहले 1 meter this is the basic unit this is the first unit that we have come up with now we have to convert this 1 meter into smaller units 1 meter रो smaller units काड़ी वाराची 1 meter रो 200 बागरू भागे कर दिया 1 by 10 meter 10 to the power minus 1 meter आको कण कई वे 10 to the power minus 1 meter को decimeter कई वे dm 100 बागरू भागे 10 to the power minus 2 meter कई ले ताको कई वे आमे कणो centimeter cm getting my point cm means 100 बागरू भागे 10 to the power minus 6 भागा कर वे वे ले micrometer ही जुरो तापरे 10 to the power minus 9 कर वे बादे 1 रे 9 आजुरो सती भागरू भागे कर वे ले ताको nanometer कोई वे nm येटा मौने रोकुत तर येटा बहुत बहुत यूज होब 1 nanometer is equal to 10 to the power minus 9 meter 1 micrometer मैंने 10 to the power minus 6 meter छोटो यूणीट है मानने सोगो nanoparे आउतरे picometer है शिला तापरे femto, eto, zepto 10 to the power minus 21 yokto 10 to the power minus 24 unit गुडा को भुजी बार जदी multiple कोई बाड़ा unit गुट यूट यूट रो बाड़ा unit कोई बाड़ा 1 meter कुट यूदी दासा गुणा कर दावा 10 times you will get 10 meters and 10 meter is 1 dk meter similarly 10 1 meter रे 100 multiply को ला 10 to the power 2 then you will get hectometer then 1000 रे multiply को लाग किलो मेटर getting my point किलो मेटर किलो मेंस 1000 then megameter gigameter terameter petameter exameter zetameter yotometer these are the multiples बाड़ यूट clear रचे I hope मने रखती बाड़ा तो तमुगू जदी किछी भी कोई आवा 1 picometer is equal to 10 meter बाग 1 picogram 1 picogram is equal to 10 gram picogram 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 10 to the power minus 12 so को मने रखती हो 1 picogram is equal to 10 to the power minus 12 gram unit conversion रे इटा भी तम्रों कामरे आशिवो बाग मने picogram को gram रे convert कलो से मिति लेट से तमुगू मने करा जो कोई ला 1 giga giga meter is equal to 10 meter giga meter मने कोण 10 to the power 9 1 giga meter will be equal to 10 to the power 9 meter अल्राइट एमे ती unit conversion तमे एट गोटी टेमल रो सब मल्टीबल मल्टीबल जीटे जाको मने रखी पारीवा ठीक अचिए आई होब आजी रो वीडियो तम्मान को भल लाग थीवा आसाग होची ज़द तम्मान को भल लाग थीवा आको लाइक करो आव चैनल की ज़द एपोजन सब्सक्राइब करनो सब्सक्राइब करके बल नोटिफिकेशन को आज रे सेट करता हो नेक्स्ट क्लास दे में से भी तिल देन बाई भेवे नाइस टे बाई एवरिवाण